क्या Covid-19 ने आपके travel plans को बर्बाद कर दिया है? अब जब वो प्लान एक प्लान ही रह गया, तब तक के लिए आप अपने फेवरेट जगहों को अपने फ़ोन या लैपटॉप की स्क्रीन पर देख सकते हैं। भारत में कुछ फिल्में हैं जो सचमुच में सबसे अच्छे travel प्लॉट की हैं। इन फिल्मों को बार बार देखने से कोई कभी थकता नहीं है। अब वो टाइम है जब आप अपने परिवार के साथ बैठ सकते हैं और सभी travel फिल्में देख सकते हैं। और हो सकता है कि जब तक सिचुएशन नॉर्मल होती है, आपका कहीं घूमने का प्लान भी बन जाए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ एक्साइटिंग मूवीज़ के बारे में आपको बताएंगे। काउंटडाउन शुरू करने से पहले हमारे चैनल ट्रिप एक्सट्रीम को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन भी दबा दें। नंबर दस, जब Harry met Sejal. When Harry met Sally का इंडियन रीमेक जब हैरी मेट सेजल उन सभी जगहों पर सेजल की एंगेजमेंट रिंग ढूंढने की कहानी है जहां वे गई थी। पहली बार में सही जगह पर अपनी भावनाओं के साथ सेजल ने अपने टूर गाइड हैरी से उसके साथ जाने के लिए कहा और उन्होंने Prague, Lisbon, Vienna, Amsterdam, Frankfurt और बुडापेस्ट में रिंग ढूंढना शुरू कर दिया। आप इन स्थलों की संस्कृतियों और स्थानीय जीवन का आनंद ले सकेंगे। एंड में उनको रिंग एक दूसरे के लिए अपना प्यार समझने के बाद ही मिलती है। नंबर नौ, अनजाना अनजानी। खुदकुशी करने से पहले दो युवा अपने जीवन का अधिकतम लाभ उठाने का फैसला करते हैं। रोड ट्रिप्स के अलावा दुनिया घूमने का कोई बेहतर तरीका नहीं है। एक लाल कार में दोनों दुनिया की सबसे पसंदीदा जगह लास वेगस तक जाते हैं। न्यूयॉर्क से लास वेगस की यात्रा पीली और बंजर भूमि को घेरती है। फिल्म आइस स्केटिंग और अधिक ऐसे लोकप्रिय पर्यटक गतिविधियों को भी दिखाती है। दोस्तों, नंबर आठ पर है London Paris New York. London Paris और न्यूयॉर्क हम सभी के लिए एक सपनों वाली डेस्टिनेशन है। लंदन में पहले वो पाथ क्रॉस करते हैं, पेरिस में मिलते हैं और अन्य जगह ढूंढते और घूमते हैं और अंत में न्यूयॉर्क में एक साथ होने का फैसला करते हैं। ये हम लोगों के लिए सपना है। फिल्म आपको अलग-अलग परिदृश्यों में ले जाती है, जिससे आपको ये संकेत मिलता है कि दुनिया की दूसरी तरफ का प्यार और जीवन कैसा दिखता है। नंबर सात, Queen. फिल्म एक कहानी के इर्द गिर्द घूमती है जहां कंगना अपनी शादी से ठीक पहले एक हार्ट ब्रेक से गुजरती हैं और अपने हनीमून पर पेरिस और एम्स्टर्डम तक अकेले ही जाती हैं। वो अलग-अलग लोग और कल्चर्स देखकर घबराती नहीं हैं। नाइट क्लब्स में दिल खोल कर डांस करती हैं, फॉरेनर्स को इंडियन फूड खिलाती हैं। लेडीज़, अगर ये आपको यात्रा करना नहीं सिखाता है तो हम नहीं जानते कि और क्या। नंबर छः, कॉकटेल। लंदन की यात्रा करना चाहते हैं ब्रिटिश राजधानी के सभी प्रमुख स्थलों को देखने के लिए इस फ़िल्म को देखें, जब तक कि हम Covid-19 से नहीं लड़ते। तीन दोस्तों का ग्रुप शहर भर में अच्छी तरह से घूमता है और आनंद लेता है। Borough Market, Portobello Road, Battersea Park, Covent Garden, जिसे हम नॉटिंग हिल के नाम से भी जानते हैं, लेस्टर स्क्वायर, पिकैडली सर्कस और ब्रिक लेन जैसे प्रतिष्ठित स्थानों पर घूमते हैं। उनके लिए एक अच्छी ट्रिप और हमारे लिए एक वर्चुअल ट्रिप। नंबर पाँच, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे। भारतीय सिनेमा में ट्रैवलिंग को बढ़ाने वाली दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे पहली फ़िल्मों में से एक थी जो यूरोप में शूट हुई और वहाँ के परिदृश्य को प्रदर्शित किया। यूरोप में एक ट्रेन में मिलने के बाद राज और सिमरन प्यार में पड़ जाते हैं और अपनी प्रेम कहानी को पूरा करने के लिए पंजाब के पीले खेतों में मिलते हैं। डिस्ट्रिक्ट के स्विस एल्प्स से लेकर सरसों के खेत तक फ़िल्म आपको यूरोप और पंजाब दोनों के आकर्षण दिखाएगी और आप भी इन दोनों की तरह अपनी प्रेम कहानी को दूर के इलाकों में जीना चाहेंगे। फ़िल्म में लंदन के कुछ भाग भी हैं जिनका आप आनंद ले सकेंगे। नंबर चार, इंग्लिश विंग्लिश। जहाँ इंग्लिश विंग्लिश हर व्यक्ति के लिए एक सबक है, ये न्यूयॉर्क के लिए आपके प्यार को भी बढ़ाती है। जहाँ श्रीदेवी राज्यों में अंग्रेजी सीखने की अपनी यात्रा पर है, वहीं फ़ेमस जगहों की उनकी यात्रा भी शुरू हो जाती है। बिग एप्पल से Time Square, Washington Square Park, Fifth Avenue, Brooklyn Bridge और बहुत कुछ। फ़िल्म पूरी तरह से आपको एम्पायर स्टेट के इर्द गिर्द ले जाती है और आप उस शहर के सभी दृश्यों पर ध्यान केंद्रित करेंगे जो आपने कभी नहीं लिया है। नंबर तीन, Tamasha. Tamasha में कॉर्सिका की सुंदरता को देखने के बाद अब हम सब यहाँ जाना चाहते हैं। ये एक पोस्ट कार्ड परफेक्ट प्लेस की तरह लग रहा था। जब तक Tamasha और इम्तियाज़ अली ने हमारे सामने कॉर्सिका को प्रस्तुत नहीं किया था, हम में से कई लोगों ने यहाँ जाने का ज़्यादा नहीं सोचा था। फ़िल्म में छोटे छोटे टाउन शामिल हैं, जिसमें असली आकर्षण है। रणबीर और दीपिका ने जिस मटर गश्ती का लुत्फ उठाया, उसके साथ आप वास्तव में छोटे कॉर्सिका का आनंद ले सकते हैं। नंबर दो, दिल धड़कने दो। फ़िल्म सुनिश्चित करती है कि आप लुभावने दृश्य और गंतव्यों को मेहरा फैमिली के साथ मेडिटेरियन क्रूज से देखें, जो टर्की, इस्तांबुल जैसे कुछ बेहद सुंदर विदेशी जगहों के दौरे पर जाता है। फ़िल्म में प्रमुख रूप से लोकप्रिय Taksim Square, Hagia Sophia, the Bosphorus Bridge, Galata Tower ऐसे अन्य जगहों पर प्रकाश डाला गया है। जोया अख्तर हमें इन विदेशी जगहों के ट्रेडिशंस और कल्चर दिखाते हुए इन जगहों को हमें एक्सपीरियंस कराती हैं, जिनमें से एक है टर्की हमाम। नंबर एक पर है आपकी और हमारी फेवरेट Zindagi Na Milegi Dobara. इस फ़िल्म को देखने के बाद लगभग हर इंडियन स्पेन की रोड यात्रा पर जाना चाहता था। फ़िल्म स्पेन के हर इंच को पूरी तरह से शामिल करती है, जिसे आप देखना चाहते हैं। रोड ट्रिप के व्यूज़, फेमस ला टोमाटीना फेस्टिवल की झलक, कोस्टा ब्रावा में गहरे समुद्र में डाइविंग बुल के साथ रन और निश्चित रूप से सेविंग में स्काई डाइविंग, आप इन सभी चीज़ों को प्लान कर सकते हैं। कौन होगा जो तीन लड़कों को बैचलर ट्रिप में बॉलीवुड सॉन्ग में टैप डांस करते हुए नहीं देखना चाहेगा, या फिर स्पेनिश वुमेन्स को फ्लेमेंको डांस करते हुए। तो दोस्तों, ये थी बॉलीवुड की कुछ ऐसी मूवीज़ जिन्हें आप इस लॉकडाउन के दौरान देख सकते हैं और अपने travel plans को जीवित रख सकते हैं। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि लॉकडाउन के बाद आपका कहाँ घूमने जाने का प्लान बन सकता है। दोस्तों, ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।